गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत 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 अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और देखिए मॉर्निंग हो गई है तो मैंने अभी से कैमरा उठाया है, इससे पहले मैंने कुछ भी शूट नहीं किया था। तो चाय हम लोगों ने पी लिया है और बच्चे हमारे स्कूल चले गए हैं। जब स्कूल चले जाते हैं उसके बाद ही मैं सब्ज़ी बनाती हूँ, उससे पहले बच्चों की तैयारी करती हूँ, लंच देना, उसको ब्रेकफास्ट कराना, ड्रेस वगैरह देना, बाकी बहुत सारे काम होते हैं खाना बनाने से पहले। उन सारे कामों को निपटाने के बाद मैं सब्ज़ी बनाती हूँ। तो सब्ज़ी मैं मतलब सारे खाने में लकड़ी के चूल्हा पर ही बनाती हूँ, क्योंकि लकड़ी के चूल्हे की खाना जो है ना बहुत ही टेस्टी बनती है और मुझे लकड़ी के चूल्हे पे खाना बनाना बहुत ही पसंद आता है, क्योंकि बहुत ही इजीली बन जाती है। जितना तेज़ आँच कर दो ना उसके हिसाब से जल्दी बन जाती है खाना। और गैस पे खाना है ना बहुत वक्त भी लग जाता है और मुझे पसंद नहीं है, बहुत धीरे धीरे बनता है खाना। इसकी वजह से मैं लकड़ी के चूल्हे पे जल्दी खाना बनाती हूँ और सारे खाना हमें लकड़ी के चूल्हे पे ही बनाना होता है। तो देखिए यहाँ पे मैं बैंगन की सब्ज़ी बना रही हूँ और बैंगन की सब्ज़ी में छिलके वाला आलू जो है ना डाली हूँ। आलू के ऊपर से जो है ना छिलके नहीं उतारी हूँ, क्योंकि छिलके वाला आलू डालने से ना बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। इसकी वजह से आज मुझे मन हुआ कि छिलके वाला आलू ही डालें, टेस्ट बढ़ाना था आज मुझे बैंगन की सब्ज़ी में। तो अब मैं थोड़ी देर के बाद मिलती हूँ आप लोग।
अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और दुआ करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे वहाँ खुश होंगे और आबाद भी होंगे। तो अभी दिन के बज गए हैं दो और मैंने आज दो बजे से कैमरा उठाया है। इसके बाद से व्लॉगिंग शुरू कर दूँगी, क्योंकि डेली व्लॉगिंग नहीं हो पाती है और दिन काफ़ी छोटे हो गए हैं और काम बहुत ज़्यादा हो गए हैं इसकी वजह से। तो मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, फैमिली में भी और फ्रेंड में भी शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो बने रहिए हमारे ब्लॉग में शुरू से लेकर के आखिर तक।
तो अभी दिन के बज गए हैं तीन और मैं देखिए ऊपर छत पे आ गई हूँ, क्योंकि मुझे पिलो बनाना था। तो अबान के पास पिलो था तो उसके ऊपर वाली जो कपड़ा होती है ना वो ख़राब हो गई थी, क्योंकि वो लोग पिलो से ही अक्सर खेलते हैं जब रूम में होता है और मैं वहाँ पे नहीं होती हूँ तो पिलो चला चला कर ही दोनों भाई खेलते हैं, तो ख़राब हो गई थी। तो इसके वजह से मैंने रुई को निकाल दिया था और रुई को तीन से चार घंटे के लिए धूप में डाल दी थी, तो वो रुई अच्छे से सूख गई है। और मैंने दूसरी वाली कवर जो है ना सिल करके लाई है, लाई हूँ, तो उसमें मैं सारे रुई को डाल रही हूँ। तो इसी धीरे करते हुए सारे रुई को मैं इसमें डाल दूँगी। और ज़्यादा बड़ा मतलब तकिया नहीं है, नॉर्मल सा है, ना ही ज़्यादा छोटा है और ना ही जितना बड़ा है। जितना बड़ा <laughs> बेबी है नॉर्मल बीच वाला उतना ही बड़ा उसके लिए तकिया बनाई हूँ।
तो अब मैं सारे रुई को इसके अंदर डाल दी हूँ और अब मैं ना इसे सिल दूँगी। तो मैं धागा और सुई लेते आई हूँ छत पर, चूँकि धूप भी लगती रहेगी और हमारा काम भी होता रहेगा। क्योंकि अभी ठंडी में ना बैठना बहुत मुश्किल हो जाता है, मन नहीं करता ना ठंडे में बैठना, धूप में ही अच्छा लगता है बैठना। तो आजकल सारा दिन मेरा धूप में ही टाइम निकल जाता है और मैं सारा दिन ही धूप में बैठा करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने सुई में धागा लगाने के बाद तकिए को सिलना शुरू कर दी हूँ। बस थोड़ी सी जगह छोड़ी थी ना रुई डालने के लिए, उसे ही सिल रही हूँ, बाकी जगह तो मैंने सिलाई से सिल लिया था। और हमारी आवाज़ भी भारी है, लगता है मेरी तबीयत ठीक नहीं है, पता नहीं फिर वीडियो कब आएगी। लेकिन इस वीडियो को जो है ना ट्यूसडे को मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ और ट्यूसडे को ही बनाई हूँ ये क्लिप, तो मैं वेडनेसडे को अपलोड कर दिया करूँगी। और देखिए मैं इसी तरह करते हुए सिल ली हूँ, तब अब हो गई है। मैं धागे को कटिंग कर लेती हूँ और इसे फिर धूप में थोड़ी देर के लिए रख देती हूँ, क्योंकि शाम हो जाएगी फिर ले जाऊँगी, चूँकि ड्रेस बच्चों के पड़े हैं, फिर आ जाऊँगी शाम में लेने के लिए। अब जा रही हूँ नीचे वाले टेरेस पे, जो है ना धूप होती है, चौकी जहाँ पे होती है वहाँ पे बैठ जाऊँगी। और मुझे कपड़े भी कटिंग करने थे और सिलाई भी करने थे, तो अभी मैं कपड़े कटिंग करूँगी और थोड़े से मशीन पर भी बैठूँगी। तो मैं वीडियो को बस यहीं पे एंड करती हूँ। मिलती हूँ किसी नेक्स्ट व्लॉग में बहुत ही अच्छे व्लॉग के साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।